Hello my friends, welcome to my YouTube channel Nature's Lap Gardening. Friends, मेरे टेरेस पे देखिए कुछ फ्लावर्स ब्लूम कर रहे हैं। हिबिस्कस है, मारीगोल्ड है, the chrysanthemum है और कुछ डेंथस के भी फ्लावर्स हैं, जो कि मेरा डेंथस का प्लांट काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गया है, फिर भी दो चार फ्लावर्स खिल गए हैं उसमें। और ये देखिए डहलिया ब्लूम कर रहा है, कितना ब्यूटीफुल लगता है डहलिया खिलने पे। ये तो मेरा देसी डहलिया का प्लांट है और ये मेरा इंग्लिश वाइट कलर का रोज़ है, काफ़ी अच्छा लगता है खिलने में मुझे। और ये मेरा देसी मारीगोल्ड का प्लांट है, जो कि प्लांट तो काफ़ी बड़ा हो गया है, लेकिन ये देखिए फ्लावर्स इसमें कितने ब्यूटीफुल लग रहे हैं। और जैसे कि लगता है ये रबड़ का फ्लावर हो, टच करने पे काफ़ी अच्छा लगता है। देखिए काफ़ी सारे फ्लावर्स भी इसमें खिले हुए हैं, जबकि हाइब्रिड वाले में इतने फ्लावर्स भी नहीं होते हैं। फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोगों को टॉपिक से ही पता चल गया होगा कि आज मैं क्या बताने वाली हूँ आप लोगों को, तो चलते हैं फिर अपनी टॉपिक की शुरुआत करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा फेसबुक पे व्हाट्सएप पे मैसेजेस आ रहे थे कि Guldaudi के फ्लावर्स अच्छे क्यों खिलते नहीं हैं, बट ऐसा नहीं है। देखिए मेरे यहाँ भी हमने ज़्यादा प्लांट तो नहीं लगाए, प्लांट मैंने काफ़ी लगाए थे, लेकिन मंकीज़ की वजह से ख़राब हो गए। मेरे टोटल फाइव प्लांट ही बचे हुए हैं और जो कि देखिए कितने अच्छे खिल रहे हैं। देखिए इधर से मैं प्लांट की कंडीशन देखिए थोड़ी सी ख़राब है, क्योंकि बारिश की वजह से ख़राब हो गए। जैसे कि इस समय सब जगह बारिश हो रही है, आप लोगों को पता ही है। लेकिन फ्लावर्स इसमें देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। काफ़ी लोगों का कहना है कि उनके Guldaudi पे बर्ड्स तो आए बट फ्लावर्स नहीं खिले या प्लांट ख़राब हो गया, जैसे भी जो भी हो। अब उन्होंने पता नहीं कैसे क्या केयर की होगी ये तो मैं नहीं बता सकती, लेकिन फिर भी देखिए मेरे फ्लावर्स कितने अच्छे खिल रहे हैं। तो आप लोगों को क्रिसेंथेमम पे तीन चार बातों का ध्यान देना होगा, जिससे कि आप लोग मतलब अपने Guldaudi पे क्रिसेंथेमम पे अच्छे खासे फ्लावर्स ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, Guldaudi की बात करें तो इसको फुल सनलाइट ज़्यादा पसंद है, ठीक। तो इसको फुल सनलाइट में अगर आप रखते हैं तो ये बहुत अच्छा खिलता है और प्लांट बहुत अच्छा चलता है। और इसको ज़्यादा पानी भी नहीं पसंद है, सौगी या मॉइस्ट कहें तो मॉइस्ट मिट्टी इसके लिए बेस्ट रहती है। और बस जैसे कि सारे प्लांट में होते हैं कि फ्लावर्स डेड हो जाते हैं तो उसकी पिंचिंग आप कर दीजिए। और फ्रेंड्स इसमें हाँ एफिड्स का अटैक होता है, माइट्स आ जाते हैं या फिर वो ब्लैक ब्लैक कलर की एफिड्स होती है वो, काफ़ी ज़्यादा लग जाते हैं तो इसका थोड़ा सा ध्यान देना होगा आपको। अगर आप होममेड पेस्टिसाइड, फंगिसाइड यूज़ करते हैं तो फिर आप उसका यूज़ करिए, नहीं तो फिर आप कहीं एग्रीकल्चर शॉप से कोई एफिड्स की, माइट्स की दवा ले लीजिए, उसको वीकली वीकली स्प्रे कर दीजिए। और इसको फर्टिलाइज़र की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, जैसे कि मैंने तो जब कटिंग से लगाया था तो कुछ नहीं, जब थोड़ा सा प्लांट बड़ा हो गया तो इसकी पिंचिंग करते रहते थे, न्यू ब्रांचेस जो आती थी उसको टिप से तोड़ देते थे, तो फिर इसकी ब्रांचेस काफ़ी ज़्यादा हो गई और उसकी वजह से इसमें बर्ड्स काफ़ी ज़्यादा आए हैं। मैं बस इसको मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र देती हूँ और थोड़ा सा पोटाश और डीएपी मिला के और थोड़ा थोड़ा सा ह्यूमिक एसिड मैं इसको देती हूँ, ताकि ह्यूमिक एसिड से इसकी रूट्स मजबूत होती है, जिससे कि इसमें फ्लावर्स काफ़ी अच्छी मात्रा में आते हैं। देख ही रहे हैं आप लोग मेरे फ्लावर्स कितने अच्छे खिले हुए हैं। टोटल फाइव प्लांट हैं और फ्लावर्स देखिए कितने सारे फ्लावर्स हैं इस पर। मेरा मंकी इतना अटैक कर, करता है कि मंकी की वजह से मैं ज़्यादा इसकी केयर ही नहीं कर पाई इस बार तो। फ्रेंड्स, अगर आप तीन चार बातों का ध्यान दीजिएगा तो आपके यहाँ भी क्रिसेंथेमम बहुत ही अच्छे चलेंगे। और ये समझ लीजिए कि नेक्स्ट सीज़न के लिए आप इसको सेव करना चाहते हैं तो नेक्स्ट सीज़न के लिए सेव भी कर सकते हैं। मैं तो हमेशा सेव कर लेती हूँ, बट इस बार नहीं कर पाई थी, फिर भी मैं दो चार कटिंग ही लेके इधर उधर से लगा दी थी। वही मेरी कटिंग से ही फ्लावर्स खिले हुए हैं जो कि आज आप लोग देख रहे हैं। मैं इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करती हूँ। टेरेस पे रखा हुआ है, इसको दिन भर की फुल सनलाइट मिलती है। और इसको फर्टिलाइज़र वही mustard cake fertiliser, cow dung fertiliser dilute करके देती हूँ बस। बर्ड्स को मैच्योर करने के लिए आप लोग पोटाश भी दे सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी आप प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हाँ, और अगर अच्छी लगती तो आप लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और हाँ, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि कोई भी वीडियो मैं डालूँ तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। इसके लिए आप बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। Thank you friends.